हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो Realme 10 Pro Plus मैंने आपको पहले ही बताया कि मुझे काफी ज्यादा सुंदर लगा था। कर्व डिस्प्ले जो Realme ने दिया है वो भी एक बहुत ही अच्छी चीज है पच्चीस हजार के अंदर। आज Realme ने लॉन्च कर दिया है Realme 10। ऑलमोस्ट 10 दिन से ये डिवाइस मेरे पास है और दिखने में तो ये डिवाइस भी काफी ज्यादा सुंदर है। लॉन्च से पहले ही मैंने एक शॉर्ट्स भी बनाया था कुछ दिन पहले इस फोन के ऊपर, और आज इस वीडियो में इस फोन के बारे में इन डेप्थ इंफॉर्मेशन आपको देने वाला हूं। सबसे पहले बॉक्स की बात कर लेते हैं। वही सेम टिपिकल येलो कलर में बॉक्स आपको मिलेगा, 10 इसके ऊपर लिखा हुआ है और सारे काम की चीजें मिल जाती हैं। कुछ इस तरीके का ट्रांसपेरेंट केस है, थोड़ा सा डार्क है शेड में, कुछ सेफ्टी गाइड्स आपको मिल जाती हैं। 33 वोल्ट्स का ये बड़ा सा एक अडेप्टर आपको मिल जाता है, तो फास्ट चार्जिंग इस फोन में आपको मिल जाती है। उसी के साथ एक ये type A to type C cable अच्छी क्वालिटी की आपको दे रखी है और फोन के ऊपर एक प्लास्टिक वाला स्क्रैच गार्ड जो है वो आपको प्री अप्लाइड मिल जाएगा। अब सबसे पहले तो मैं लुक्स की बात ही कर देता हूँ यार। फोन दिखने में जो है वो काफी ज्यादा सुंदर है। पीछे आपको प्लास्टिक बॉडी मिलती है, साइड में भी प्लास्टिक का फ्रेम आपको दिया गया है, लेकिन अगर आप इसको टच करते हैं तो ये काफी प्रीमियम सा फील होता है। इवन ये जो प्लास्टिक पैक है वो भी काफी ज्यादा अच्छी क्वालिटी का है, थोड़ा ग्लास वाला फीलिंग ज्यादा आता है इससे, तो उस वजह से काफी प्रीमियम ये फोन फील होता है। प्राइस अभी तक मुझे इस फोन का एग्जैक्ट नहीं पता है, लेकिन मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि लगभग पंद्रह हजार के करीब होगा। और फोन में सारी जरूरी चीजें आपको दी गई हैं, जैसे कि ट्रिपल कार्ड स्लॉट आपको दिया गया है, इवन ईयरफोन जैक आपको यहाँ पर नीचे की तरफ मिल जाता है, प्राइमरी माइक्रोफोन के साथ यहाँ पर टाइप सी पोर्ट भी दे दिया है। स्पीकर यहाँ पर एक मिलता है लेकिन काफी लाउड है, उसका एक स्पेशल फीचर भी है जो कि आगे इस वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा। और माइक यहाँ पर ऊपर भी आपको मिल जाता है जो कि सेकेंडरी है, नॉइस कैंसिलेशन के लिए है। और यहाँ पर साइड में आपको फिजिकल फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है। इस फोन में हालांकि एमोलेड डिस्प्ले है जिसकी आगे इस वीडियो में बात करेंगे, लेकिन इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं है। यहाँ पर फिजिकल वाला साइड में आपको मिलेगा सेंसर। ये भी काफी अच्छे से काम करता है, काफी सारे लोगों को ये ज्यादा अच्छा लगता है। अगर आप देखेंगे स्पीड इसकी काफी ज्यादा अच्छी है। अब एक चीज क्लियर कर दूं दोस्तों कि एक फोर जी smartphone है। इस प्राइस रेंज में स्पेशली आपको फोर जी और फाइव जी दोनों तरह के smartphones मिलते हैं। फाइव जी वाले जो smartphones होते हैं उसमें काफी सारी चीजों के ऊपर कॉम्प्रोमाइज हो जाता है सिर्फ फाइव जी देने के चक्कर में। फोर जी वाले smartphones में आपको बेहतर ओवरऑल smartphone मिल जाता है और ये उन्हीं में से एक smartphone है। तो यहाँ पर डिस्प्ले की बात कर लेता हूं दोस्तों, Super AMOLED Display आपको दिया गया है और यहाँ पर Realme ने सिर्फ Super AMOLED देके नहीं छोड़ा दोस्तों, उसी के साथ इसमें 90 हर्ट्ज का Refresh Rate भी आपको दे दिया है। तो ओवरऑल डिस्प्ले तो ऑलमोस्ट आपको फ्लैगशिप लेवल का मिलेगा। अगर आप कंटेंट देखना चाहते हैं तो आपको बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मिल जाएगा। उसी के साथ अगर आप फोन को यूज करते हैं तो स्मूथ Refresh Rate की वजह से भी काफी अच्छा एक्सपीरियंस आपको मिल जाएगा। और मैंने ऑलरेडी आपको बताया कि कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन भी आपको दे रखी है। अगर मैं ब्राइटनेस की बात करूं तो ये 1000 निट्स तक जाती है, तो आउटडोर विजिबिलिटी में कोई इशू आपको नहीं आने वाला है। और डिस्प्ले की बात कर रहे हैं तो अभी मैं आपको स्पीकर के बारे में भी बता देता हूं। तो स्पीकर वैसे तो सिंगल है, नीचे की तरफ है, लेकिन काफी लाउड स्पीकर है, स्पीकर की क्वालिटी अच्छी है। और इसमें जो एक खास फीचर मैंने आपको बोला था, इसमें आप वॉल्यूम को 200% तक एक्सटेंड कर सकते हैं। मतलब 100% जब हो जाता है उसके बाद भी अगर आप इंक्रीज करते हैं तो 200% पर चला जाता है और एक्चुअली वहां पर जो साउंड आता है वो अमेजिंग क्वालिटी का है। हालांकि Realme ने मुझे बोला कि इसको ज्यादा टाइम यूज मत कीजिएगा, लेकिन अगर आप कभी पार्टी मोड में यूज करना चाहते हैं तो 200% यूज, यूज कर सकते हैं।
अब एक चीज मुझे लगता है कि इस फोन में मिसिंग है, डुअल स्पीकर्स इस फोन में होने चाहिए थे। इस प्राइस रेंज में हमने पहले भी बहुत सारे smartphones देखे हैं जिसमें आपको डुअल स्पीकर्स मिल चुके हैं। मुझे पता है आप में से काफी सारे लोग कैमरा के बारे में जानना चाहते हैं, उसकी भी बात करेंगे। बहुत सारे कैमरा सैंपल्स हैं, अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा। उससे पहले परफॉर्मेंस और बैटरी वाला सेक्शन जो है वो आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। तो परफॉर्मेंस की बात करें तो Helio G99 latest processor आपको मिल जाता है। इसके एन टू स्कोर की बात करें तो लगभग थ्री नाइनटी के तक चला जाता है, जो कि काफी ज्यादा अच्छा है मेरे हिसाब से इस प्राइस सेगमेंट के लिए। बाकी अगर आप गेमिंग वगैरह भी करना चाहते हैं, क्योंकि 90 हर्ट्ज का Refresh Rate भी आपको यहाँ पर दे रखा है realme ने, कोई प्रॉब्लम्स आपको नहीं आने चाहिए। यहाँ पर कुछ गेम्स प्ले करके मैं आपको दिखा भी रहा हूँ।
Killing spree. The blue team is in the lead. Team. The blue team is in the lead.
Day to day तो मैं लगभग 10 दिन से लगातार फ़ोन यूज़ कर ही रहा हूँ। मुझे कोई ऐसा इसमें स्टेटस वगैरह देखने के लिए नहीं मिले। यूआई काफ़ी स्टेबल है और इवन जो परफॉर्मेंस है फ़ोन की डे टू डे लाइफ में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। और परफॉर्मेंस को और बेहतर करने के लिए यहाँ पर रैम और स्टोरेज भी अच्छी क्वालिटी का दे रखा है। रैम यहाँ पर L P D D R four X है और स्टोरेज यहाँ पर U F S two point two का है। और एक और खास चीज़, क्योंकि मेरे पास यहाँ पर जो वेरिएंट है वो eight G B one twenty eight G B वाला है, इसमें वर्चुअल रैम की अगर मैं बात करूँ तो उसको आप सिक्सटीन जी बी तक लेके जा सकते हैं। मतलब eight G B physical, eight G B virtual, तो टोटल आपका सिक्सटीन जी बी हो जाएगा। और एक और अच्छी चीज जो इस smartphone के साथ realme ने की है दोस्तों, इस फोन में आपको पांच हजार एम एच की बड़ी बैटरी दी गई है, लेकिन ये realme का one of the slimmest smartphone है। मतलब realme ने बैटरी भी बढ़ा दी है और इसको और ज्यादा स्लिम भी कर दिया है। बाकी फोन के बॉक्स में जो आपको 33 वोल्ट का चार्जर दे रखा है, उससे लगभग एक घंटा 10 मिनट मतलब 70 मिनट के करीब लग जाते हैं फोन को फुल चार्ज करने में। यूआई की बात करें तो यहाँ पर आपको realme ui का वर्जन 3 मिल जाता है, जो कि Android 12 के ऊपर बेस्ड है। अब रिसेंटली काफी सारे लोगों ने आपको बताया कि Realme 10 Pro Plus में काफी सारी एड्स आना शुरू हो चुकी हैं और कुछ गलत वाली एड्स भी वहां पर आ रही थी, जो प्रॉब्लम यहां पर फिक्स कर दी गई है। बाकी पिछले लगभग एक साल से realme ui जो है वो मुझे काफी पसंद आ रहा है। उसका रीजन ये है कि ये काफी ज्यादा स्मूथ है, काफी लाइट वेट है और features इसके अंदर भर भर के आपको मिल जाते हैं। Dual apps, app lock, floating windows, हर तरीके का फीचर आपको मिलेगा। हालांकि features की बात जो है वो हम टिप्स एंड ट्रिक्स वाले वीडियो में अच्छे से करेंगे। और अब बात करते हैं कैमरास की। दोस्तों काफी सारे कैमरा सैंपल्स आपको दिखाऊंगा, उससे पहले स्पेसिफिकेशंस बता देता हूं फोन की। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा यहाँ पर रियर में है, उसके साथ जो दूसरा कैमरा है वो 2 मेगापिक्सल का ब्लैक एंड व्हाइट कैमरा है। तो यहाँ पर कोई मैक्रो या अल्ट्रा वाइड कैमरा आपको अलग से नहीं दिया गया है। और फ्रंट की अगर बात करें तो इस तरीके से नोच स्टाइल में आता है, लेफ्ट साइड इस तरफ प्लेस किया गया है और ये 16 मेगापिक्सल का कैमरा है। ये एक लॉन्ग शॉट आप देख सकते हैं जिसमें ओवरऑल डिटेल्स अगर आप देखेंगे 50 मेगापिक्सल का फोटो है तो काफी अच्छी आ गई है, जूम इन करके भी आप देख सकते हैं। पोर्ट्रेट फोटोग्राफी की अगर आप बात करते हैं तो मेरे हिसाब से तो काफी अच्छी खासी फोटोग्राफी कर लेता है। अगर आप अच्छी लाइटिंग की बात करते हैं, इवन अगर आप डेप्थ इफेक्ट वाला फोटो देखेंगे उसमें भी एज डिटेक्शन वगैरह काफी अच्छा है।
इवन यहाँ पर फ्रंट कैमरा की फोटोज भी आप देख सकते हैं। फ्रंट कैमरा से भी अगर आप पोर्ट्रेट शूट करते हैं या डेप्थ इफेक्ट एनेबल करते हैं तो दोनों चीजें काफी अच्छे से यहाँ पर आपको दिखेंगी। थोड़ा मैक्रो फोटोग्राफी की बात करें तो थोड़ा अगर पास जाके आप ऑब्जेक्ट्स के फोटो कैप्चर करते हैं तो वहां पर भी डिटेल्स काफी अच्छी रहती है। हालांकि क्योंकि डेडिकेटेड मैक्रो कैमरा यहाँ पर नहीं है तो वो एक चीज है जो कि आप मिस करेंगे। एक और चीज जो आप मिस करेंगे मुझे लगता है वो है अल्ट्रा वाइड कैमरा। अब इस प्राइस रेंज में डेफिनेटली मैं ultra wide angle camera expect करता हूं, तो मुझे लगता है कि अगर यहाँ पर दो मेगापिक्सल कैमरा की जगह एक अल्ट्रा वाइड कैमरा दिया जाता तो ज्यादा बेहतर होता। अब थोड़ी लो लाइटिंग के शॉट्स की भी बात कर लेते हैं दोस्तों। यहाँ पर अगर आप देखेंगे लो लाइट की परफॉर्मेंस भी मुझे एक्चुअली इस फोन की काफी अच्छी लगी है। काफी अच्छे से लो लाइटिंग में भी ये डिटेल्स कैप्चर कर देता है और कलर्स वगैरह भी काफी अच्छे रहते हैं। काफी सारे फोन्स midrange में अगर आप देखेंगे तो लो लाइटिंग में कलर्स को अच्छे से कैप्चर नहीं कर पाते। फ्रंट कैमरा रियर कैमरा दोनों की मैं बात कर रहा हूं, बाकी और कुछ सैंपल्स आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगेन आप लोग मुझे नीचे कमेंट्स में बताइएगा कि आपको इस फोन के कैमरास कैसे लगे हैं। कैमरा की कुछ और इंपॉर्टेंट चीजें आपको बता देता हूं दोस्तों। वीडियोस की बात करें तो रियर कैमरा से maximum full H D sixty F P S videos आप शूट कर सकते हैं। फ्रंट कैमरा से मैक्सिमम आप full H D thirty F P S video shoot कर पाएंगे। नाइट मोड का सपोर्ट आपको फ्रंट और रियर दोनों कैमरास में मिल जाता है। स्लो मोशन वीडियोस भी आप इस फोन से रियर कैमरा से कैप्चर कर सकते हैं। बाकी कुछ और मोड्स की बात करें तो यहाँ पर आपको प्रो मोड दे रखा है, उसी के साथ डुअल व्यू वीडियो वाला जो मोड है वो भी आप यूज कर सकते हैं। मतलब फ्रंट और रियर दोनों कैमरास को यूज करके आप वीडियोस भी शूट कर सकते हैं। बाकी फोर जी नेटवर्क की अगर मैं बात करूं दोस्तों, उसमें मुझे यहाँ पर कोई ऐसा इशू नहीं मिला है। फोर जी नेटवर्क की कनेक्टिविटी भी काफी अच्छी है इसके अंदर। तो यही था दोस्तों अभी के लिए इस वीडियो में। काफी सारी डिटेल्स मैंने इस फोन की आपके साथ शेयर की। बाकी आप लोग मुझे नीचे कमेंट्स में बताइए कि आपको ये फोन कैसा लगा और कुछ और सवाल सुझाव है वो भी नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। बहुत सारी इंफॉर्मेशन ये वीडियोस नहीं बल्कि शॉर्ट्स की फॉर्म में आती रहती है जो कि आप मिस कर देंगे अगर आप सब्सक्राइब नहीं करते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।